नक्सली समस्या से जूझ रहा Chhattisgarh इस वक्त एक अलग ही प्रकार की समस्या से जूझ रहा है। गर्मी का मौसम आते ही Chhattisgarh के घने जंगलों में आग लग गई है। यह आग सरगुजा, धमतरी और कवर्धा के जंगलों में तेजी से फैल रही है। हालांकि वन विभाग का अमला इस आग को बुझाने में जुटा हुआ है, लेकिन समस्या यह है कि आग दोबारा लग जाती है। पिछले चार पांच दिनों के भीतर Chhattisgarh में आग की लपटों में आकर हजारों हेक्टेयर के जंगल तबाह हो गए हैं। यह आग सरगुजा, कवर्धा और धमतरी के जंगलों में लगी है। माना जा रहा है कि गर्मी का मौसम आने के बाद ऐसी आग हर साल जंगलों में लग जाती है। बहरहाल इस मामले में सरगुजा संभाग के वन अधिकारी ने कहा है कि इलाके में फैले जंगलों में भीषण आग लगी हुई है जो तेजी से फैल रही है। वन विभाग के कर्मचारी हड़ताल पर चल रहे हैं, इसलिए आग बुझाने में दिक्कतें आ रही हैं। आग यदि अनियंत्रित होती है तब हम पुलिस विभाग की मदद लेंगे। उधर धमतरी जिले के केरे गांव वन परिक्षेत्र में भी दावानल की स्थिति बनी हुई है। धमतरी के वन अधिकारियों का कहना है कि गर्मी का मौसम आते ही जंगलों में हर साल आग लग जाती है। इस मौसम में वन विभाग हमेशा सजग रहता है, लेकिन इस बार वन कर्मियों की हड़ताल के कारण आग बुझाने में समस्या आ रही है। रिपोर्ट के मुताबिक जंगलों में आग की स्थिति असामान्य होने की वजह वन कर्मचारियों का हड़ताल पर चले जाना है। इस समय कवर्धा के जंगलों में भी आग की लपटें दूर तक देखी जा रही हैं। जंगलों में आग लगने से जहां वन संपदा को बड़ा नुकसान हो रहा है, वहीं पेड़ों की संख्या घट जाती है, जिससे इलाके के ऑक्सीजन लेवल पर बुरा असर पड़ता है। फिलहाल इतना ही। हर खबर से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए Vibrant Live News, निर्भय सत्य, जनता की आवाज।